Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में मैं आपको ये देखें, ये क्रोशिया हुक चलाना सिखाऊँगी। ये वाली हम चलाएँगे क्योंकि काफ़ी सारे लोगों के कमेंट आ रहा था कि पतली वाली से बताइए, पतली वाली से। तो देखिए ये पतली वाली हुक है, कोई अंतर नहीं है। ये हमारी नौ नंबर की है और ये हमारी थ्री एम एम की है। तीन एम एम और नौ नंबर सेम होता है। कुछ लोग इसको नौ को छः समझ लेते हैं, तो ये सिक्स नहीं है, नाइन है। ये नाइन नंबर की हमारी क्रोशिया हुक है। तो कैसे हमें स्टार्ट करना है, सबसे पहले देखिए ऊन लेंगे। एकदम इजी है, बिगनर है तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। आप देखिए इस तरह से ऊन लीजिए, इसमें एक ऐसे नॉट दीजिए। ये देखिए ये इस तरह से जैसे हम नॉट लगाते हैं, ये ऐसे। बस इस नॉट को हमें यहाँ पे ये देखिए पूरे धागे को नहीं निकालना है, बस इतना निकालेंगे ऐसे। ये देखिए ये इस तरह की हमारी यहाँ पे नॉट आ गई है। एकदम ढीली ही रखना है, टाइट नहीं करना है बहुत ज़्यादा। देखिए इसे अपने हुक पे हम ऐसे करके टाइट करेंगे, इतना टाइट कि देखिए हुक इजीली आपकी सरकती रहे। हुक नहीं सरकेगी तो आपको प्रॉब्लम होगी करने में। ये हमारी हुक सरक रही है। अब हम हुक को यहाँ नीचे से पकड़ेंगे। सभी लोग का पकड़ने का तरीका अलग अलग होता है। ये देखिए मैं यहाँ से इसे पकड़ूंगी और ये देखिए दो उंगली से यहाँ पकड़ लेना है। अब देखिए बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अपनी उंगली पे इस तरह से ऐसे ऊन यहाँ पे लपेट लेते हैं। अगर आप बिगनर हैं तो आप भी इसी तरह से लपेट लीजिए। ऑब्वियसली अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप बिगनर ही हैं। ये देखें अब हमें क्या करना है, ये मैंने उंगली पे लपेट लिया है और यहाँ पे अपनी बाकी चार उंगलियों से इसे पकड़ लिया है। ये देखें ऊन को यहाँ पे हमने पकड़ लिया है। ये जो हमारा थोड़ा सा बचा वाला हिस्सा था, अब ये हमारा सरक रहा है। हमें क्या करना है, हुक को देखिए ये नीचे से इस तरह से ले आएंगे और फंसा लेंगे। ये देखिए एक बार और दिखाती हूँ आपको। हुक को हमें यहाँ नीचे इस तरह से ले आना है और इसमें अपने धागे को फंसा लेना है। फंसाने के बाद देखिए बिल्कुल हल्के हाथों से, कोई टाइट खींचना नहीं है, एकदम हल्के हाथों से आप करेंगे, ये आपका निकल के आ गया। फिर से आपकी हुक इसी तरह से हो गई। देखिए एकदम आसानी से सरक रही है। फिर हम क्या करेंगे, यहाँ देखिए नीचे इस तरह से ऐसे डालेंगे और यहाँ पे ऐसे करके खींच देंगे, एकदम हल्के हाथों। ये देखिए कितना इजीली हो गया। फिर वही चीज, ये देखिए नीचे से ऐसे डालना है, ये हुक पे ऊन को लपेटिए और निकाल लीजिए। अब देखिए हमारा ऊन जो है वो पास आ गया है, हम यहाँ से एक बार खोल देंगे बस। फिर से ये नीचे से आपको देखिए ऐसे चार उंगली से पकड़े रहना है इसे। यहाँ पे हम इस तरह से करेंगे, ऐसे फंसा के निकाल लेंगे। अगर आप ध्यान दे रहे हैं तो देखिए मैं हुक को डायरेक्ट इस तरह से भी कर सकते हैं आप, और मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ, इस तरह से हुक यहाँ पे रख रही हूँ और ये उंगली को हल्का सा बेंड करके हम धागे को फंसा के निकाल ले रहे हैं। ये देखिए कितना इजी है। इसे आप जल्दी जल्दी भी कर सकते हैं, आपकी हैबिट हो जाए थोड़ी सी फिर आप इसे जल्दी जल्दी भी कर सकते हैं। ये तो हमारे यहाँ फर्स्ट स्टेप हो गया चेन बनाने का।
ये देखिए, पहला स्टेप मैंने आपको चेन बनाने का बताया। अब चलें फिर से स्टार्ट करते हैं और इस बार हम अपनी चेन को गिनते हुए चलेंगे। तो देखिए, हमने सबसे पहले क्या किया, इस तरह से करके एक नॉट बनाई। आपका एक बार रिवाइज भी हो जाएगा। ये देखिए, नॉट बनाने के बाद हमने इसमें डाला और इसे टाइट किया। यहाँ उंगली पे ऊन को लपेट लीजिए। लपेटने के बाद ये देखिए हल्का ढीला रखा है। अब हम यहाँ से अपना गिनती स्टार्ट कर देंगे, गिनना शुरू कर देंगे। ये देखिए, ये इस तरह से लपेटा, ये निकाला, एक चेन हमने बनाई, फिर हमने इस तरह से किया, दो चेन बनाई, फिर हमने इस तरह से किया, तीन चेन बनाई। ये देखें, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। हमने टोटल यहाँ पे दस चेन बनाई है। सबसे पहले मैं आपको सिंगल क्रोशिया बनाना बताऊंगी। तो सिंगल क्रोशिया बनाने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना है, एक चेन बनानी है। ये देखिए, एक चेन बनाने के बाद अब देखिए पहली चेन तो हमारे हुक में है, इसके बाद वाली हम चेन छोड़ेंगे दूसरी वाली, और जो तीसरी है ये देखिए इसमें हमें सिंगल क्रोशिया बनानी है। तो अपने हुक को यहाँ तीसरी वाली चेन में डालिए, पीछे से इस तरह से निकाल लीजिए। ये देखिए निकल आया, दो फंदे हो गए हमारे यहाँ पे हुक में। हम यहाँ पे जैसे फंसा के निकाल रहे थे एक फंदे से, सेम वही चीज दो फंदों से कर देनी है। ये हमारा यहाँ पे बुन गया है। अब फिर अगली चेन में हमें देखिए ये वाली चेन है नेक्स्ट, तो इसमें डालना है। यहाँ अगली चेन में हमने डाला, पीछे से ऊन को पकड़ के हमने इस तरह से निकाला। फिर से हमारे पास यहाँ पे दो फंदे हो गए हैं, यहाँ इस तरह से फंसा के इसे निकाल के एक फंदा कर लिया। हमने अभी तक दो बार बुना है सिंगल क्रोशिया, अब हम तीसरी बार बुनेंगे। तो देखिए एक फंदा तो हमारे हुक में है ही, ये आपका हमेशा रहेगा ही रहेगा। अब अगली जो चेन है इसमें आप इस तरह से ऐसे डालिए हुक को, डालने के बाद पीछे से निकालना है। देखिए दो फंदे हो गए, ये दोनों को आपस में हम इस तरह से बुन देंगे। फिर नेक्स्ट चेन में हमें सेम चीज करनी है। अगली चेन में हमने डाला हुक को, डालने के बाद पीछे से ऐसे फंदे को निकालेंगे। निकालने के बाद देखिए दो फंदे हैं, इस तरह से ऐसे फंसा के निकाल देना है। ये हमारी सिंगल क्रोशिया बुन रही है। तो इसी तरह से हम अपनी ये पूरी रो बुन के कंप्लीट करेंगे सिंगल क्रोशिया की। एकदम इजी तरीका आपको बता रही हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सभी चेन में एक एक बार। अब देखिए इस चेन में हमने बुना है तो इसके बाद वाली हमारी ये चेन है तो इसमें हम बुनेंगे। जब भी आप ये वीडियो देख रहे हैं तो अपने वीडियो की क्वालिटी थोड़ी सी अच्छी करके देखिए तो आपको ज़्यादा क्लियर समझ में आएगा। काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि दीदी थोड़ा ब्लर लग रहा है, तो वीडियो क्वालिटी आप बढ़ाएंगे तो ब्लर नहीं लगेगा। बहुत इजी है गाइस, बहुत इजी है, बस आपको एक से दो बार प्रैक्टिस करनी है, आपका बनता चला जाएगा। काफ़ी सारे छोटे छोटे बच्चों ने पिछले साल इसी तरह से वीडियो देख के बहुत सारे सुंदर सुंदर स्वेटर्स अपने कान्हा जी के लिए बनाए हैं, तो बहुत अच्छा लगता है। ये देखें इस तरह से ये ऐसे करके तो चीज़ें आपको ट्राई करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमें एक बार कोशिश तो करनी ही चाहिए। और ये आपको हुक भी बहुत महँगी नहीं मिलेगी, आपको आपके लोकल मार्केट में दस से पाँच रुपए की मिल जाएगी। ये देखें, ये हमारा एक रो जो है वो बुन गया है। ये एक बार मैंने आपको सिंगल क्रोशिया बनाना बताया है। अब इसके बाद मैं आपको हाफ़ डबल क्रोशिया बनाना बताऊँगी, फिर हम डबल क्रोशिया बनाना सीखेंगे। तीन तरह की क्रोशिया हम सीखने वाले हैं। अब हमें इसे टर्न करना है। टर्न करने के बाद हम देखिए यहाँ पे एक चेन बनाएँगे। हम हाफ़ डबल क्रोशिया इस बार बनाने वाले हैं। कैसे हमें करना है ये देखिए, यहाँ पे अब हम एक बार लपेट लेंगे हुक में। हुक में लपेटने के बाद डालेंगे। जब हम अपनी सिंगल क्रोशिया बना रहे थे तो डायरेक्ट डाल दे रहे थे चेन में। इस बार हम हुक में लपेटने के बाद डालेंगे और इस तरह से देखिए ऊन को निकाल लिया। तीन फंदे हैं, यहाँ पे हम फंसाएँगे और तीन से एक फंदा कर लेंगे। ये देखिए, ये हमारी हाफ़ डबल क्रोशिया बन गई। फिर से हमें यहाँ पे ऊन को फंसाना है। फंसाने के बाद हम अगली चेन में डालेंगे। डालने के बाद पीछे से फंदे को निकाला। तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार दिया। आपको क्या करना है, सबसे पहले आप ट्राई करेंगे चेन बनाना। कम से कम दस बार बनाइए, पूरी चेन, खाली चेन चेन बनाइए दस बार। जब चेन पे आपको लगे कि हाँ थोड़ा सा हाथ सेट है तो फिर रुक जाइए। उसके बाद आपको क्या करना है, सिंगल क्रोशिया बनानी है। कम से कम आठ से दस रो बनाइए सिंगल क्रोशिया की। आप एक दिन टाइम दीजिए उसको, दो दिन टाइम दीजिए अगर आपका नहीं सही से बन रहा है। जब आपका सिंगल क्रोशिया बनने लगे फिर आप आइए हाफ़ डबल क्रोशिया पे। हाफ़ डबल क्रोशिया अगर सिंगल क्रोशिया आप सही से बना ले रहे हैं तो हाफ़ डबल क्रोशिया आपको सीखने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, बहुत जल्दी से बन जाएगा। उसके बाद आप थोड़ा टाइम दें हाफ़ डबल क्रोशिया को और उसके बाद फाइनल आप टाइम दीजिए अपना डबल क्रोशिया को। आप इजीली बना लेंगे, कोई भी प्रॉब्लम ही नहीं होगी। तो ये देखिए, ये हमारा बन गया है। फिर से हम करेंगे, ये इस तरह से किया, अगली चेन में डाला, पीछे से ऊन को निकाल दिया, तीन फंदे हैं, तीनों को हमने एक साथ उतार दिया। फिर से एकदम आपको क्लियर अच्छे से दिखा के डिटेल में समझाती हूँ। एक फंदा यहाँ पे है, ये देखिए इस तरह से ऐसे लपेट लेना है। लपेटने के बाद अगली चेन में डाल दिया, पीछे से देखें ऊन को निकाल लिया। यहाँ पे तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ उतार लेंगे। हमेशा आपको एक चीज का ध्यान देना है, ये जो आपके हुक का फेस है ऐसे ही रहना चाहिए, ये नीचे की साइड ऐसे रहेगा। ये देखिए जैसे मैंने जैसे मोड़ के रखा हुआ है ऐसे आप रखेंगे तो आपको इजी हो जाएगा। ये चीज़ मैं आपको स्टार्टिंग में बताना भूल गई, बट आप ये चीज़ ध्यान दीजिए कि हमेशा आपका हुक का फेस ऐसे नीचे ही रहना चाहिए, तभी आप कोई भी फंदे को खींच के इजीली निकाल पाएंगे। इसीलिए मैं बोलती हूँ कि पूरी वीडियो देखा करें, पूरी वीडियो देखा करें, बिना स्किप किए देखिए, पूरी वीडियो देखिए। अब देखिए इस तरह से हम करेंगे, और करने के बाद यहाँ पे हमने डाला। डालने के बाद ये देखिए हुक का हमारा फेस नीचे ही है, इस तरह से करेंगे तो ये निकल आएगा। निकल आने के बाद हम इसे बुन लेंगे। जो वीडियो बना रहा है, मैं भी इंसान ही हूँ या फिर जो भी कोई भी आपको सिखा रहा है तो छोटी या बड़ी गलतियाँ उनसे भी होती हैं। और यही है कि जो चीज़ें हम स्टार्टिंग में भूल जाते हैं, हम आपको बीच में बताते हैं। आप अधिकतर यूट्यूबर्स को देखते होंगे, सभी यही बोलते हैं कि प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए पूरी देखें। अगर आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप वीडियो को टू एक्स पे करके देखिए। कम से कम एक बार आपको सारी चीज़ें पता तो चल जाएँगी, हर चीज़ें पता चल जाए, उसके बाद आप अपना कट करके देख सकते हैं। ये देखें, ये हमारा हो गया है, मैंने पूरी रो कंप्लीट कर दी है। अब मैं आपको अगली रो बना के दिखाऊँगी, वो हमारी डबल क्रोशिया की रहेगी। तो ये हम देखिए इसे इस तरह से टर्न करेंगे और जब डबल क्रोशिया बनाना होता है तो हम देखिए ये एक चेन बनाई मैंने और ये दूसरी चेन। आपको अपने हुक के फेस पे ज़रूर ध्यान देना है, ये हमेशा ऐसे नीचे की साइड ही रहेगा। आप स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखेंगे, मैंने ऐसे नीचे की साइड ही रखा हुआ है। आपको देखिए यहाँ पे सारी चेन आपकी इस तरह से क्लियर दिख रही हैं। अब हमें यहाँ पे कैसे बनाना है, जैसे हम ऐसे लपेट रहे थे, हमें लपेटना है। लपेटने के बाद फ़र्स्ट चेन में हमने डाला, डालने के बाद पीछे से फंदे को निकाला। अब यहाँ पे देखिए हमारे पास तीन फंदा है, तो यहाँ पे हम इस तरह से लपेटेंगे। लपेटने के बाद पहले दो फंदे से निकाल लेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास दो फंदा हो गया, हम इन दो फंदों से निकाल लेंगे। अब जब एक फंदा आपके पास यहाँ पे रह जाए तब समझिए कि आपकी एक स्टिच जो है वो कंप्लीट हुई है। मैंने यहाँ पे एक डबल क्रोशिया भी बनाई है। अब दूसरी बनाऊँगी दूसरी चेन में, तो देखें इस तरह से लपेट लिया। लपेटने के बाद हमने अगली चेन में डाला, डालने के बाद पीछे से ऊन को निकाला। तीन फंदे हैं तो सबसे पहले देखें इस तरह से लपेट के दो फंदे से एक बार, फिर दो फंदे से एक बार, ये हमारी कंप्लीट हो गई। फिर इसी तरह से करना है, एक बार लपेटा, हमने अगली चेन में डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, देखें दो फंदे से एक बार और दो फंदे से एक बार। अब मैं आपको एक बार इस हुक से भी बुन के दिखा देती हूँ, मुझे ज़्यादा इजी यही लगती है। मैंने हुक पे एक डिटेल वीडियो शेयर की हुई है, तो वो ज़रूर आप चेक करिएगा, उसका लिंक मैं कोशिश करूँगी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँ। अब देखें ये भी सेम ही है, बस ये थोड़ा इजी होती है पकड़ने में और चलाने में। मेरे लिए कंफर्टेबल है क्योंकि मैं शुरू से यही यूज़ करती हूँ। ये भी मैंने बहुत टाइम यूज़ की है, बट जब मैं इस पर शिफ्ट हो गई तो मुझे ज़्यादा ईजी ये लगने लगी। मैं वुडन में कुछ ढूंढ रही हूँ कि अगर मुझे मिल जाए, बट मिल नहीं रही है। अब देखिए हमें क्या करना है, इस तरह से किया, ये हमने अगली चेन में डाला, फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, दो फंदे से एक बार, दो फंदे से एक बार। देखिए सेम बुनाई हो रही है, कोई चेंज नहीं आ रहा है क्योंकि ये हमारी एम एम और नंबर का अंतर मैंने आपको समझाने के लिए इसका भी यूज़ कर लिया। नहीं तो काफ़ी सारे लोग कमेंट करेंगे कि दीदी आप लेके ही सिर्फ बैठी थी, आपने यूज़ करके नहीं दिखाया। आपका भी जब हाथ थोड़ा सा सेट हो जाएगा तो आप भी इसे काफ़ी जल्दी जल्दी से बुनने लगेंगे। अभी तो ऐसे बुनने में दिक्कत होती है, वीडियो में ऐसे हाथ आगे करके रख के बुनना प्रॉब्लम करता है थोड़ा सा। चारों तरफ़ से सेटअप बॉक्स लगा हुआ है, ट्राइपॉड है, उसमें आपको बुनाई करनी है तो काफ़ी मेहनत लगती है एक वीडियो बनाने में। ये देखें, ये हमारी बुनाई कंप्लीट हो गई है। ये देखिए कितना इजी हो गया। सबसे पहले हमने आपको बताया है सिंगल क्रोशिया, फिर हाफ़ डबल क्रोशिया और फिर डबल क्रोशिया। अब यहाँ पे नॉट लगाने के लिए क्या करना है, सिंपल आपको एक चेन बनानी है। चेन बनाने के बाद इसे खींचेंगे और खींचने के बाद आपको कट कर देना है, ये इस तरह से। अगर आपको सिर्फ इतना बुनने आ जाता है, आप इतनी सारी पोशाक वगैरह अपने कान्हा के लिए बना सकते हैं, वो भी बहुत अच्छी अच्छी। तो आसानी से बुनिए, मैंने बहुत डिटेल में आपको समझाया है। फिर भी अगर आपको कुछ नहीं समझ में आया है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।